नमस्कार, सुलगता सवाल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ वक्ता। आज सवालों से राजस्थान को अपनी सियासत से सुलगाने वाले Ashok Gehlot को सुलगाएंगे, क्योंकि दिन ब दिन राजस्थान में कांग्रेस के अंदर बवाल बढ़ता जा रहा है। सचिन पायलट मुश्किलों से घिरते जा रहे हैं और अब एक नया नेता नए मुद्दे के साथ Ashok Gehlot के गले की फांस बन गया है। दरअसल कांग्रेस के सियासी बवंडर के बीच आरएलपी के सांसद Hanuman Beniwal ने ओबीसी आरक्षण में की गई कमियों को दूर करने की मांग उठा डाली है। ओबीसी आरक्षण वाली इस मांग ने पहले से दो टुकड़ों में बटी कांग्रेस में बवाल खड़ा कर दिया है, जिससे सवाल सुलग रहे हैं।
क्या नई मुसीबत में फंसे CM Gehlot? क्या ओबीसी आरक्षण बनेगा कांग्रेस के गले की फांस? क्या ओबीसी मुद्दे पर कांग्रेस में बढ़ेगी तकरार? क्या कांग्रेस के हाथ से निकल जाएगा राजस्थान?
इन सवालों ने कांग्रेस में हंगामा खड़ा कर दिया है, क्योंकि एक तरफ तो राजस्थान के मुख्यमंत्री अपनी कुर्सी बचाने के लिए इस वक्त अपनी ही पार्टी के नेता सचिन पायलट से जंग लड़ रहे हैं। पायलट को सीएम की कुर्सी से रोकने के लिए CM Gehlot को हर राजनीतिक पैतरे का सहारा ले रहे हैं। तो इसी बीच एनडीए का हिस्सा आरएलपी के सांसद Hanuman Beniwal gehlot को डुबोने की तैयारी में जुट गए हैं। दरअसल Hanuman Beniwal ने ट्वीट कर कहा है कि राजस्थान सरकार ने समय रहते ओबीसी आरक्षण में कमियों को दूर नहीं किया तो आरएलपी बड़ा आंदोलन करेगी। अगर ऐसा कोई आंदोलन राजस्थान में होता है तो जाहिर सी बात है कांग्रेस कहीं की नहीं बचेगी, बचा कुचा किला भी कांग्रेस के हाथ से निकल जाएगा। आगे Hanuman Beniwal की gehlot को दी गई चेतावनी पर बात करें उससे पहले ये बता देते हैं कि आखिर ओबीसी आरक्षण में क्या बदलाव की मांग उठ रही है। दरअसल ओबीसी वर्ग के आंदोलन कर रहे युवाओं का कहना है कि सरकार पूर्व सैनिकों के कोटे को आरक्षित वर्ग से काटना बंद करते हुए सरकारी भर्तियों में 2018 की पुरानी व्यवस्था लागू करे। तो वहीं इस आंदोलन के लिए बनी ओबीसी आरक्षण संघर्ष समिति राजस्थान के मुताबिक पूर्व सैनिकों मेरिट कुल पदों पर बनाई जाती है, जिसमें 36% बिना आरक्षित पदों में से कटौती की जाए। तो वहीं ओबीसी के मूल आरक्षण कोटे को सुरक्षित रखा जाए। इसके अलावा रोस्टर व्यवस्था को प्रभावी रूप से लागू करने और ओबीसी को जनसंख्या के अनुपात में आरक्षण देने सहित मांग शामिल है। इन्हीं मांगों को लेकर ओबीसी वर्ग के युवा काफी वक्त से gehlot सरकार के खिलाफ सड़कों पर उतर आए हैं। अब Hanuman Beniwal का साथ भी ओबीसी वर्ग को मिल गया है, जो आने वाले वक्त में Ashok Gehlot के लिए बड़ा खतरा साबित हो सकता है। तो वहीं Hanuman Beniwal ने चेतावनी देते हुए साफ-साफ शब्दों में ये भी कहा कि राजस्थान सरकार ने 48 घंटे में सकारात्मक हल निकालने का वादा किया था। मुख्यमंत्री को समय रहते इस मामले में ओबीसी वर्ग के युवाओं के हितों का संरक्षण करने की जरूरत है, वरना आरएलपी बड़ा आंदोलन करेगी और आगामी लोकसभा सत्र में भी इस मामले को पुरजोर तरीके से उठाया जाएगा।
प्रक्रियाधीन भर्तियों जिनमें अभी नियुक्ति नहीं मिली है, उन सभी में 17 अप्रैल 2018 से पूर्व की व्यवस्था लागू की जाए। 2018 के परिपत्र से ओबीसी वर्ग के युवाओं को हुए नुकसान की भरपाई की जाए, रोस्टर की खामियों को दूर करते हुए रोस्टर अपडेट किया जाए। इस मांग के साथ ही Hanuman Beniwal ने आने वाले चुनावों से पहले ही गहलोत के लिए खाई खोदनी शुरू कर दी है। बेनीवाल ने ओबीसी अधिकार मंच के संयोजक नरेश पटेल से दिल्ली में मुलाकात की। दोनों के बीच ओबीसी आरक्षण में हुई कमियों को दूर करने को लेकर चर्चा हुई। कैसे गहलोत सरकार को घेरा जाए, इसको लेकर भी रणनीति बनाई गई है। तो वहीं इससे पहले ओबीसी आरक्षण को लेकर राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के विधायकों ने विधानसभा में भी मुद्दा उठाया था। तो वहीं बेनीवाल ने कहा कि अगर आगामी लोकसभा सत्र तक कोई हल नहीं निकलेगा तो संसद भी इस मामले को पुरजोर तरीके से उठाएगा और फिर पार्टी एक बड़ा आंदोलन भी करेगी। सिर्फ राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी ही इस मुद्दे पर बवाल नहीं कर रही है, ओबीसी के मुद्दे से कांग्रेस नेताओं में भी फूट पड़ गई है। पार्टी पहले ही दो टुकड़े थी, अब तीसरी मुद्दे ने ऐसा रायता फैलाया जिससे पार्टी को बिखरने से कोई नहीं बचा सकता, क्योंकि अब Rajasthan Congress में ओबीसी कोटे के नेता भी Hanuman Beniwal की मांग का सपोर्ट कर सकते हैं। अगर नहीं करेंगे तो नुकसान उठाएँगे, अगर साथ दिया तो फायदा होगा। इसीलिए कांग्रेस के नेता भी विपक्षी दलों के साथ उनकी मांगों में शामिल हो सकते हैं। इससे पहले भी गहलोत के खिलाफ उनके ही नेता सड़कों पर उतरे थे। पिछले हफ्ते ही राजस्थान में ओबीसी के 21% आरक्षण में विसंगतियों को लेकर कांग्रेस विधायक और पूर्व कैबिनेट मंत्री हरीश चौधरी अपनी ही पार्टी की सरकार के खिलाफ हजारों युवाओं के साथ धरने पर बैठ गए थे। बाड़मेर के बायतू से विधायक हरीश चौधरी के साथ बहरोड से निर्दलीय विधायक बलजीत यादव भी आंदोलन का हिस्सा बने थे। राजस्थान जाट महासभा प्रदेशाध्यक्ष और किसान नेता राजा राम मील के साथ हरीश चौधरी ने जयपुर के शहीद स्मारक पर सरकार के खिलाफ धरना प्रदर्शन कर सरकार को चेतावनी दी है कि जब तक हमारा हक और अधिकार नहीं मिलेगा ये संघर्ष जारी रहेगा। इसके बाद गहलोत सरकार ने ओबीसी आरक्षण संघर्ष समिति को बातचीत के लिए सीएम ऑफिस बुलाया था। बैठक के बाद किसान नेता राजा राम मील ने बताया था कि सरकार ने 2018 के सर्कुलर में संशोधन के लिए दो दिन का समय देने की बात कही है। समय भी बीत गया, दिन भी गुजर गए, लेकिन गहलोत ने एक मांग भी पूरी नहीं की, जिससे ओबीसी के लिए आंदोलन कर रहे नेताओं और युवाओं को गुस्सा गहलोत के खिलाफ और बढ़ गया है। पहले से गहलोत सीएम की कुर्सी को लेकर हो रहे बवाल को नहीं समेट पा रहे हैं, तो इस खेल से पहले ही सोनिया गांधी और राहुल गांधी मुसीबत में पड़े हुए हैं, क्योंकि गहलोत और सचिन पायलट के बीच गद्दी की जंग खत्म होने की बजाय बढ़ती जा रही है। इस्तीफा देने वाले गहलोत गुट के बागी विधायक मानने को तैयार नहीं हैं और अब बड़े आंदोलन की चेतावनी भी Ashok Gehlot को मिलने लगी है, जिससे कांग्रेस की आगे की राह कठिन हो गई है। यानी कि अब हालात ऐसे हो गए हैं कि गहलोत न घर के रहे हैं और न घाट के। राजस्थान भी उनके हाथों से जाता दिखाई दे रहा है। अगर ऐसा ही हुआ तो बीजेपी को बढ़त मिलने से कोई नहीं रोक सकता। वैसे भी राजस्थान कांग्रेस में जिस तरह से बवाल बढ़ रहा है, कांग्रेस नेता दूसरी पार्टी की बजाय आपस में ही लड़ रहे हैं। यही हाल चुनाव में भी होने वाला है। कांग्रेस नेताओं की जंग किसी दूसरी पार्टी से नहीं बल्कि अपने ही नेताओं से होने वाली है और ऐसे में बीजेपी राजस्थान में बाजी मारने वाली है और हालातों को देखते हुए बीजेपी ने राजस्थान में अपनी पुरजोर तैयारी शुरू भी कर दी है। कयास ये भी लगाए जा रहे हैं कि अगर सचिन पायलट की इस बार बात नहीं मानी गई, अनदेखी की गई, तो सचिन पायलट या तो बीजेपी का रुख कर सकते हैं या फिर अपना अलग दल बना सकते हैं, जो कांग्रेस के लिए बेहद ही गहरा जख्म होगा। सुलगता सवाल में आज के लिए इतना ही। नए मुद्दे के साथ फिर पेश होंगे, तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूँ। मैं लोगों के बीच रहता हूँ, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूँ। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूँ। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूँ। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV, उत्तर प्रदेश।